नमस्कार, जय श्री कृष्णा। मैं राकेश SHIVANI ASTRO channel में आपका बहुत बहुत स्वागत करता हूं। और जैसा कि मैंने अभी पिछली वीडियो में आपको बताया था कि सूर्य का मेष लगन के विभिन्न भावों में फल, तो विभिन्न भावों में सूर्य के फल मेष लगन में हमने बताए थे कि पहले से लेके दूसरे, तीसरे और चौथे भाव में अगर सूर्य हो तो क्या फल मिले मेष लगन। आज हम डिस्कस करेंगे कि मेष लगन में ही, कुंडली में ही सूर्य अगर पांचवें, छठे, सातवें या आठवें भाव में हो तो किस तरह के फल मिलते। तो उसको आ, हम लोग शेयर कर लेते हैं स्क्रीन को। सूर्य के प्रथम भाव, सूर्य अगर प्रथम भाव में हो तो ये हम बता चुके हैं, द्वितीय भाव में हो तो ये भी हो चुका है, तृतीय भाव में हो तो ये भी हो चुका है, चतुर्थ भाव में हो तो ये भी हो चुका है, और पंचम भाव में आज स्टार्ट कर। तो पंचम भाव में सूर्य हो तो कैसा फल देगा, इसके बारे में बात करनी है। अब आप देखिए, पंचम भाव में जो राशि है वो सूर्य की स्वयं की राशि, और हम ये जानते हैं जो भी भाव अपने स्वामी से युक्त होता है या अपने स्वामी से दृष्ट होता है वो भाव बहुत मजबूत हो जाता है, बहुत स्ट्रांग हो जाता है। तो इसका मतलब यहाँ पर भाव बहुत मजबूत हो गया क्योंकि वो अपने स्वामी से युक्त है, और अपने स्वामी से युक्त होने के कारण पांचवें भाव के जो भी कारकत्व हैं या जो भी फल हैं उनको वो तीव्रता से देगा और अच्छे देगा, विवेक देगा, बुद्धि देगा, एजुकेशन देगा, प्रेम प्रसंग में सफलता देगा। ये सारी जितनी भी चीजें हैं, कारकत्व हैं, इन सबको पूरा। अब पांचवें भाव में जब सूर्य बैठेगा तो उसकी दृष्टि पड़ेगी ग्यारहवें भाव पे। दृष्टि ग्यारहवें भाव पे होगी तो सीधी सी बात है कि अशुभ ग्रह की दृष्टि अशुभ होती है और वो कुछ ना कुछ हानि अवश्य करती है। ये मैंने आपको पहले ही बताया था। इसमें हमको ये नहीं लेना है कि ये पंचमेश की दृष्टि है या किस चीज की दृष्टि है, ये अशुभ ग्रह की। तो लाभ भाव पे उसकी दृष्टि पड़ेगी तो ये लाभ की हानि करेगा। तो आपको विवेक, बुद्धि सब कुछ देते हुए भी हो सकता है कि आपको आपकी आय में समस्या आए, आपके आय में व्यवधान आए, आपका बिजनेस अगर कोई चल रहा है तो उसके लाभ में व्यवधान आए सूर्य की दशा के। अब यही सूर्य अगर छठे भाव में आ जाता है तब क्या होता है? देखिए, सूर्य छठे भाव में आए, यूं तो कहते हैं कि तीसरे, छठे और ग्यारहवें भाव में पाप ग्रह जो होते हैं वो बैठ के प्रसन्न हो। तो सूर्य यहाँ पे एज ए कारक अच्छा है, एज ए ग्रह अच्छा है, तो अपने ग्रह के कारकत्वों को तो ठीक से देगा ही, जो इसके ग्रह के कारकत्व हैं उनको तो ठीक देगा, लेकिन ये यहाँ पे पांचवें भाव का स्वामी होके गया है तो इसका अर्थ है कि ये पांचवें भाव की हानि करे। क्योंकि हमने बताया था कि जिस भाव का स्वामी छठे, आठवें या बारहवें भाव में जाता है तो उस भाव की, तो यहाँ पर पांचवें भाव का स्वामी जब छठे भाव में गया और खुदा ना खास्ता इस पे कोई और क्रूर ग्रह की दृष्टि हुई या और कोई प्रभाव हुआ तो निश्चित रूप से पांचवें भाव की हानि होगी, प्रेम प्रसंग की हानि होगी, बुद्धि विवेक में प्रॉब्लम आएगी, हायर एजुकेशन में सफलता कम मिलेगी, ये सारी समस्याएं हो सकती हैं। शेयर बाजार में अगर आप इन्वेस्ट करते हैं तो उसमें नुकसान होगा, ये सारी समस्याएं आपको हो सकती हैं। लेकिन चूंकि सूर्य के कारकत्व बढ़ जाते हैं आप छठे भाव, सूर्य एज इटसेल्फ के कारकत्व बढ़ जाते हैं, तो यहाँ पे वो रोग तो देगा लेकिन रोग से लड़ने की शक्ति भी देगा, ऋण देगा लेकिन ऋण से लड़ने की शक्ति भी देगा। इस तरह की चीजें उसके अंदर रहेंगी। सूर्य की दृष्टि इस भाव में बैठने के बाद बारहवें भाव पे हो, बारहवें भाव पे ये दृष्टि देगा। बारहवां भाव होता है व्यय का भाव, हॉस्पिटल एक्सपेंडिचर का भाव। अब बारहवें भाव पे जब इसकी दृष्टि होगी तो ये बारहवें भाव की सिंपली हानि करेगा, क्योंकि अशुभ ग्रह की दृष्टि है तो बारहवें भाव की हानि करेगा। और बारहवें भाव की हानि करेगा तो उस केस में व्यय आपका अननेसेसरी चीजों पे होना शुरू हो जाएगा। हो सकता है कि आपके हॉस्पिटल एक्सपेंडिचर होने शुरू हो जाए, इसीलिए आप लोन ले रहे हो, सब कुछ कर रहे हो ताकि हॉस्पिटल एक्सपेंडिचर वगैरह आपको अपने चुकाने हैं, आपकी हानि हो रही है, व्यापार में आपकी नुकसान हो रहा है, इसीलिए आपको लोन लेना पड़ रहा हो। लेकिन लोन चुकाने की क्षमता भी देगा, क्योंकि छठे भाव में सूर्य है और छठे भाव में अशुभ प्रसन्न हो उनके कारकत्व बढ़ जाते। सूर्य अगर सातवें भाव, देखिए सूर्य सातवें भाव में मेष लगनी कुंडली में नीच का, काल पुरुषी कुंडली में भी ये राशि इसकी नीच की राशि कहलाती है। हालांकि उच्च नीच का इतना ज्यादा फर्क नहीं पड़ता, क्योंकि उच्च नीच का षडबल में बहुत ही कम वेटेज है। षडबल अगर हम कैलकुलेट करते हैं ग्रह का तो उसकी वेटेज बहुत कम आती है, बट फिर भी नीच का होने से उसके बल में कमी, वो थोड़ा कमजोर हो जाए सूर्य। तो सूर्य सप्तम भाव में जब बैठेगा, एक तो शुक्र की राशि में बैठेगा, शत्रु की राशि में बैठेगा, तो सीधी सी बात है कि वैवाहिक जीवन में कुछ समस्या हो सकती, पत्नी के साथ समस्या हो सकती है, पत्नी से सेपरेशन हो सकता है, क्योंकि सूर्य सेपरेटिव ग्रह है और सातवें भाव पे किसी और सेपरेटिव ग्रह का प्रभाव भी हो, राहु शनि का प्रभाव भी इनमें से एक का हो जाए तो निश्चित रूप से सेपरेशन दिखाता है, चाहे वो सेपरेशन अलग अलग रह रहे हो, चाहे वो सेपरेशन डाइवोर्स के रूप में हो या किसी भी रूप में क्यों। तो सातवें भाव में सूर्य होने से सातवें भाव की वो हानि, इसकी दृष्टि लगन पे पड़ेगी यहाँ बैठ के तो लगन की हानि होगी। सूर्य की दृष्टि लगन पे पड़ेगी तो लगन की हानि होगी, आपको क्रोध ज्यादा आएगा, आपका स्वास्थ्य में प्रॉब्लम हो सकती है। इस तरह की समस्याएं आपको जो भी पहले भाव से हम चीजें देखते हैं उस भाव के चीजों में, उस भाव के कारकत्वों में हानि, ये सातवें भाव में बैठने से सूर्य के होगा। अब अगर यही सूर्य आठवें भाव में आ जाए तो कहते हैं कि आठवें और बारहवें भाव में तो हर ग्रह बुरा परिणाम शास्त्रों में लिखा है, इसमें कोई दो राय नहीं है। तो सूर्य भी चाहे पाप ग्रह क्यों ना हो, इस भाव में आ जाए आठवें और बारहवें भाव में तो वो हमेशा नुकसान करे। ये भी कहा जाता है कि सूर्य को अष्टमेश होने का दोष नहीं लगता, लेकिन वो अष्टमेश होने का दोष नहीं लगता अगर वो अष्टमेश हो। यहाँ पे सूर्य अष्टमेश नहीं है, मेष लगनी कुंडली, यहाँ पे सूर्य आठवें भाव में है तो सूर्य अपनी दशा में इसी भाव के फल देगा। आठवें भाव के फल कैसे फल देगा? पीड़ा देगा, मृत्यु कारक कष्ट देगा, इस तरह की चीजें आपके साथ होनी शुरू हो जाएंगी। जो भी आठवें भाव के कारकत्व है, आयु भी, आयु की हानि कर सकता है, लंबा रोग दे सकता है। ये सारे प्रभाव जो आठवें भाव से संबंधित है उनके अंदर कमी आनी, क्योंकि सूर्य आठवें भाव में बैठ और सूर्य आठवें भाव में बैठ के दूसरे भाव पे दृष्टि डाले, सूर्य की दृष्टि दूसरे भाव पे होगी आठवें भाव में बैठ के। दूसरे भाव का, दूसरा भाव किस चीज का है? दूसरा भाव आपके जमा धन का है, दूसरा भाव आपके कुटुंब का है, दूसरा भाव आपकी वाणी का है। तो आपकी वाणी को भी आपके पारिवारिक कुटुंब में आपके हो सकता है कि अनबन कराए, झगड़े कराए, आपके जमा धन में कमी करे, ये प्रॉब्लम्स भी इसके अंदर होनी। तो ये चीज हमें ध्यान रखनी है जब हम सूर्य का फल बोलते हैं।
मेष लगन कुंडली में कि सूर्य स्थित होकर कहाँ बैठा है, कैसे फल देगा, प्लस सूर्य की दृष्टि जहां पड़ रही है वहां से वो कैसे। तो आशा करता हूं आपको ये समझ आया होगा। समझ आया हो तो कृपया लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा, सब्सक्राइब कीजिएगा। और हम लोग सूचना है कि एक एडवांस astrology कोर्स करने जा रहे हैं स्टार्ट जून जुलाई में, तो जो लोग इंटरेस्टेड हों वो दिए गए नंबर पर संपर्क। धन्यवाद। जय श्री।